नमस्कार आप सभी कई को फिर से बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन कुछ चीजों के बारे में जिसको कि अगर आप प्रेग्निंसी में खाती है तो इससे आपके बच्चे के दिमागी विकास पर असर पड़ता है आपके बच्चे का आपकी लेना आपके लिए अच्छा नहीं होता और आपके बच्चे के लिए बीमागे विकास के लिए और जाए नहीं नहीं हो नीए यह साथ साथ इससे आपके बच्चे के वजन पे भी असर पड़ता है तो प्रेगनिसी में जितना कम हो सके चाई और कॉफी पीने की कोशिज करें इसके अलावा कैफेन चॉकलेट में भी होता है तो ज्यादा चॉकलेट का इस्तेमाल भी मत कीजिएगा अगर आपको इसलिए आपको ऐसा कुछ भी नहीं पीना है जो की नुक्सान दायक हो और जो जूस वगरा आपको पीना भी है तो बिल्कुल ताजा जूस पीजी अपने घर में बनाई है या फिर मार्केट में जा रहे हैं तो बहुत सारे आपको दुकान मिल जाएंगे जो की फ्रेस जूस बनागे देते हैं तो उनसे जूस लीजिए डिबाबन जूस नहीं लेना बहुत जदर नुक्सान फीन डियों यहां लीुप जिए जिससे की बचे को सरारीक और मानसिक विकलांगता हो सकती है तो इससे आपको बच्चा जिंदगी पर परिसां रह सकते हैं तो इसल occupy आपको तो बिल्कुल हाथ लगाना नहीं, देखना भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं, इसके अलाबा और भी नसे की चीज़े होती हैं, गुटका है, तंबाकु है, सिक्रेट है, यह सारी चीज़े हैं, आपके बच्चे तक गर्बनाल के माध्यम से पहुच जाती हैं, और आ इडली है, या फिर ऐसा कुछ आ रहा है, जो कि एकदम से ही बन जाती है, देखा और आपने, आज कल बहुत सारे इंस्टेंट फूड आते हैं, वो बहुत ज़र नुक्सान रायक होते हैं, इनको ठीक करने के लिए बहुत दा केमिकल डाला जाता है, जो कि आपके बच्चे क आपको बहुत सारे इसे स्वीट मिल जाएंगे बेकरी प्रोडक्ट मिल जाएंगे या फिर बहुत सारे ऐसी चीजे मिलती हैं, जैम वगरा होते हैं, जिनमें की स्वीट का इस्तमाल किया जाता है, तो आपके लिए ठीक नहीं है, तो आपको मीठा काना पसंद देख आप ग बहुत सारे इसे स्वीट मिल जाते हैं, तो आप इन चीजों का इस्तमाल करें या आपके बिल्कुल सही नहीं है, इसके लाबा देखिए आपको ना इस समय कच्चा अंडा, कच्चा दूद, कच्चा मास या उनको भी खाने से परेज करना चाहिए, देखिए कच्चा इस प फाइदे मंद होता लेकिन प्रेविंसी के लिए सही नहीं होता क्योंकि उसमें कुछ ऐसे बैक्टेरिया होते हैं जो कि आपके बच्चे को नुक्सान पहुचा सकते हैं तो इसलिए अगर आपको इस प्रॉड पसंद है तो हलका से उबाल लीजिए ताकि उसके बैक्टेरिया मर जाए और आप अराम से इस प्रॉड को खा सके और इस तरीके साथ को कच्चा दूद बिल्कुर ने लेना क्योंकि कच्चे दूद में कुछ ऐसे बैक्टेरिया होते हैं जो कि आपके बच्चे को आपको नुक्सान पहुचा सकते हैं तो दूद को अच्छे से उबालने के कि बिल्कुल से नहीं हैं इसके लाबा देखो बहुत सव लों क्या करते हैं दूद में अंडा डालके कच्चा डालके उसको पीते हैं और आकी वे ऐसी आदत है कच्चा अंडा या फिर अन्डे को थोरा सा पका लेते हैं मतलब कि गैस पर डाला हलका सा पका लिए एक तरफ स है बर्गर है या फिर कुछ भी चार्ट प्रोकर अगर आपको पसंद है तो भी आपके बच्चे के लिए अच्छा नहीं होता देखो इनमें वैसे केमेकल नहीं डाला जाता लेकिन किया है कि इनको खाने से ना आपको कोई जरूरी पोसात्तव नहीं मिलता तो ऐसे में आपके बच्चे के विकास पर असर पड़े देखो हैल्दी चीजे खाओगे तभी तो आपके बच्चे को जरूरी पोसात्त मिलेंगे और आपके बच्चे का दिमाग और सारे विकास अच्छा होगा लेकिन अगर आप जादा उल्टा सिदा चीज खाएंगे जिसमें कि कोई पोसा संद आया होगा माती में मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाय थैंकि सो मच नमस्ते